हेलो फ्रेंड फ्रेंड आज की वीडियो एक डिमांडेबल वीडियो है, जिसे मेरे कुछ फ्रेंड जो अदर कंट्रीज़ में रहते हैं, उन्होंने डिमांड की है कि मैं उन्हें अपने एकदम देसी तरीके से फ़िश फ्राई करना बताऊँ। तो फ्रेंड, ये आज की वीडियो मेरे दोस्तों की डिमांड पर है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं बिल्कुल देसी स्टाइल में, जिसे मेरे देश विदेश में रहने वाले फ्रेंड इंजॉय करेंगे, बना करके खाएँगे। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो फ़िश को फ्रेंड एकदम अच्छे से उसको वॉश कर लीजिएगा और सबसे लास्ट में एक ढक्कन विनेगर डाल करके उसमें 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ दीजिएगा। इससे क्या होगा कि आपके जो फ़िश हैं वो बिल्कुल अच्छी तरह से क्लीन हो जाएँगे और जब भी आप इसे फ्राई करेंगे तो मतलब किसी भी तरह का स्मेल इसमें से नहीं आएगा। इसलिए विनेगर से फ़िश ज़रूर फ्राई अरे धुलिएगा फ्रेंड सबसे लास्ट में। और फिर उसके बाद थोड़ा थोड़ा दबा करके उसका पानी निकाल लीजिएगा, जिससे कि जब आप जब इसमें मसाले ऐड करें तो इसमें से ज़्यादा पानी नहीं निकले, नहीं तो ये क्रंची नहीं होंगे। इसलिए थोड़ा पानी दबा करके निकालिएगा। अब इसमें हम मसाले ऐड करेंगे तो हम यहाँ पर थोड़ा सा नमक लिए हैं। टेस्ट अकॉर्डिंग ही नमक लेना है क्योंकि हम फ़िश फ्राई बना रहे हैं, तो टेस्ट अकॉर्डिंग नमक ले लीजिएगा। थोड़ा सा हल्दी ले लीजिएगा, आधा चम्मच से कम ही हल्दी लिए हैं, और एक आधा नींबू का रस इसमें निचोड़ दीजिएगा। तो फ्रेंड मेरे फ़िश की जो क्वांटिटी है वो आधा केजी है, तो ये आधा केजी फ़िश का मैं फ़िश फ्राई बना रही हूँ। और फिर उसमें जो है कि ऐड कर दीजिएगा ये लाल मिर्च का पाउडर, जो ये कलर लाल मिर्च का पाउडर है फ्रेंड, जो कि अच्छा सा कलर देगा। उसके बाद इसमें आधा चम्मच इसमें आपके पास जो भी कोई मसाला होगा, गरम मसाला, वो ऐड कर दीजिएगा। यहाँ या मीट मसाला, हम यहाँ पर एवरेस्ट का मीट मसाला लिए हैं फ्रेंड। आप इसकी जगह जो भी मसाला आप खाते हैं वो ऐड कर लीजिएगा। और इसमें हम फ्रेश दही दो चम्मच डालेंगे और कुछ इसमें पेस्ट हमें मिलाना होगा फ्रेंड। तो यहाँ पर हम अदरक, हरी मिर्च और लहसुन का पेस्ट बनाएंगे और जीरा है। तो फ्रेंड अगर आपके पास लहसुन का पेस्ट है तो एक चम्मच भर करके लहसुन का पेस्ट, लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दीजिएगा और जीरे की जगह जीरा पाउडर ले लीजिएगा। और इसमें बिल्कुल फ्रेश जो है कि दो चम्मच भर करके ये दही डालेंगे। तो फ्रेंड दही आप फ्रेश ही दही लीजिएगा, बिल्कुल खट्टी सी दही नहीं चलेगी, फिर अच्छा नहीं लगेगा उसका टेस्ट। और इन सब का हम पेस्ट बना लिए हैं, तो मिक्सी में हम पीस करके पेस्ट बना लिए थे। अब क्या करेंगे कि इन इसको अच्छे से मतलब एक दूसरे में मिक्स करके इसको आधा से एक घंटा, आधा घंटा मतलब कि इसको ऐसे ही इसमें हम छोड़ देंगे ढक्कन लगा करके, मतलब मैरिनेट करेंगे हम लोग इसे। तो आप इसे आ, आ, कम से कम एक घंटा रखिए और ज़्यादा टाइम नहीं है तो आधा घंटा तो आपको छोड़ना ही होगा। फिर उसके एक घंटे के बाद आप देखिए फ़िश में से पानी निकला है थोड़ा सा, तो हम ये पानी निकाल देंगे, फिर आगे का प्रोसेस करेंगे। तो पानी जो है कि आप निकाल दीजिएगा, नहीं तो आपकी फ़िश फ्राई जो है कि वो क्रंची नहीं बनेगी। तो फिर पानी निकालने के बाद फ्रेंड अभी हम इसमें क्या करेंगे ना कि एक से डेढ़ चम्मच बेसन ऐड करेंगे, चने चने ग्राम फ्लोर जिसको बोलते हैं। और अगर आपके पास ये ग्राम फ्लोर नहीं होगा ना तो आप चावल का आटा डाल लीजिएगा इसी क्वांटिटी में। बहुत ज़्यादा हमें लेयर वाली फ़िश फ्राई नहीं बनानी है, बस इतना ही हमें बेसन ऐड करना है कि जो हमारे मसाले हैं वो अच्छे से इसमें कोट हो जाए। और वैसे जब हम एक घंटे के लिए मैरिनेट किए हैं तो नमक मसाला बिल्कुल मतलब फ़िश में अंदर तक एकदम घुल गया है, जिसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। तो मेरा एकदम पैन में तेल एकदम गरम हो गया था, हॉट एकदम गरम था, तो इसमें हम फटाफट से अपने फ़िश को डाल देंगे और इसकी आंच को कम कर देंगे। तो फ्रेंड जब भी फ़िश को डालिएगा तो एकदम तेज़ गरम वाले तेल में डालिएगा, नहीं तो इसके मसाले छूटने लगेंगे अगर कम गरम आपका तेल रहेगा तो। उसके बाद मीडियम लो मीडियम लो करके आप अपना क्रंची होने तक इसे फ्राई कर लीजिएगा अपने मन मुताबिक, जैसा भी आपको खाना है उस तरह से फ्राई कर लीजिएगा इसको, और हमारा फ़िश खाने के लिए एकदम रेडी हो जाएगा। तो मेरा लगभग मेरे फ़िश जो है कि वो फ्राई हो गए हैं, बस थोड़े से ही बचे हैं जिसे मैं इसे निकालते ही दूसरी बार बार में ऐड कर दूँगी। तो फ्रेंड इसे फ़िश को जो है ना कि अच्छे से मतलब कोल्ड ड्रिंक के साथ लीजिए तो इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और कोल्ड ड्रिंक तो मतलब कि खाने मतलब इसे पचा भी देता है, और ऐसे भी फ़िश हमारी पाचन क्रिया को सही रखते हैं, इसलिए फ़िश खाने में कोई मतलब कि दिक्कत वाली बात नहीं है, हमें फ़िश खाना चाहिए, ये काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। तो लगभग मेरे फ़िश जो है कि आपसे बातें करते करते मेरे फ़िश बिल्कुल क्रंची से फ्राई हो गए हैं। तो अभी मैं क्या करूँगी, इनको मैं टिश्यू पेपर पे निकाल लूँगी। तो जब भी फ़िश फ्राई करिएगा फ्रेंड, या न्यूज़ पेपर रख लीजिएगा या तो फिर ये टिश्यू पेपर रख लीजिएगा। इससे क्या रहता है, हमारे जो एक्स्ट्रा ऑयल रहते हैं ना वो पेपर सोख लेता है। तो हमारी फ़िश फ्राई बन करके रेडी है, तो हम लोग अब इसे इंजॉय करेंगे। तो आप लोग भी फ्रेंड इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा।
अगर आपने कभी नहीं बनाई होगी तो ये एक बार मेरे बताए तरीके से बनाएँगे तो एक बार में ही परफेक्ट आपकी फ़िश बन जाएगी। क्योंकि बहुत लोगों की शिकायत मेरे पास आती है कि उनकी फ़िश जो है कि बिल्कुल सॉफ्ट सी हो जाती है, बट ऐसे करेंगे तो सॉफ्ट नहीं होगी। और उसके बाद जो है कि ये हमारी प्लेटिंग है तो अगर आप फ्रेंड कोल्ड ड्रिंक के साथ हमारा हम लोग इसे खाएँगे तो अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं और मुझे पहली बार देख रहे हैं तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।